आप देखे लिए क्राइम स्टोरी उक्तर पर्देश के कोशंबी जिले में एक पक्ष के उप्पेदर का बेहत हैरान करने वाला मामला सामने आया है आरोबे के करण इठाना इलाके के मोजणपूर गाओं के इस बिजेपी कर्याकरता ने दलित बस्ती के तरफ जाने वाले राफ्ते की सड़क को उखाड कर अपने कबजे में लिलिया सबसे चोकाने वाली बात इस पूरे मामले में यहा है कि जिस गाओं में वार्दात हुई है वे कोशंपी डिया का गोदलिया हुआ हुआ है एक बख्षकर रास्ता उख़ाड़कर रास्ता बंग के जाने का मामला सामने आने के बाद प्रशासितिक मामले में हड़कम मचा हुआ है आनान फानान में अधिकारी आप मीडिया के सामने औरूपक के किलाब करयावाही की बात कर रहे हैं आपको बता दे कि कुशंबी जिला मुखैले से 12 किलोमेटर की दुरी पर बसा ये गाउं मोज़मपूर साल 2015 में ये गाउं उस समय आम गाउं से खास हो गया था जब डियान कुशंबी ने इस गाउं को गोद लेकर इसके काया कर्व की पहल शूरू की गाउं अपने बुर्यादी बदलाव के दौर से गुजरी रहा था की तीन दिन पहले गाउं के ही बीजेपी कारे करता अंगत कुश्वाहा पर दलितों ने आरोप लगा कर संसली फेला दी की उनके गर के और जाने वाली सड़क को खाड कर अंगत ने उनकी इंटरलाकिंग इंट अपने कबजे में ले ली है दलित बस्ती के लोगों ने इस गटना की शिकायत पुलिस से लिकेत में की लेकिन मामला सत्ता दारी दल से जुड़ा होने के कारण पुलिस को इठोस कारवाई करने की जगह हाथ पर हाथ धरे बैटे रही जिसका नतिजा या है कि दलित बस्ती के 35 गरों का रास्ता बंद हो गया है दलित बस्ती का रास्ता बंद कर सड़क उकाड़े जाने का मामला जब शिकायत के जरिये परशासनिक अफसरों तक पहुंचा तो हरकम मच गया मामला बीजी पे के कारकारता से जुड़ा होने के करन इन अफसरों पर कारवाई का जिम्मा था वैफू फूकर कदम रखने लगे हैं बिना कैमरे के सामने आए बड़े परशासनिक दिकारियों ने बताया कि मोजबपुर गाउं की दिलीद बस्ती की सड़क साल 2013 में जिला पंचायत अदक्ष राजेश कुश्वाव ने 88 मीटर सड़क की इंटरलाकिंग करा कर दिलीदों के बस्ती में जाने का पका रस्ता दिया था पूरा मामला मेडिया के सामने आने के बाद जिले के परशासनिक दियारी बच रहे हैं तो वहीं जिला पंचायत के अपर मुख्या दिकारी एलन खरे की जाच में मामला सही पाई जाने के बाद कड़ी कारवाई के स्थान पर आरोपी अंगत को सड़क ठीक करने का नोटिसी दिये जाने की बाग कह रहे हैं कड़ी कारवाई के सवाल पर अपर मुक्या दिकारी एलन खरे ने दावा किया की निर्दार्थ समय में यदी सड़क सही नहीं कराए गई तो आरपियों के खिलाब एफाई आरो रिकवरी की कारवाई की जाएगी क्राइम स्थोरी के लिए उत्तर परदेश के कोशांबी से शिफ संकर मोदलवाल की रिपोर्ट कोई सुनाई नहीं साथ है बच्चला और को सवाहा और अंगत लाल को सवाहा इस अब रोट उखाड़े थे सर अब लोग को धंकी दे रहे थे सारे वीजेपी के जोएंड ही नेता है उसमें को धंकी दे रहे हैं कि हम यह सोलाल महुरे सा इसा करा देंग आपको पैक करा दें हैं तिक्कत हो रहे हैं सा दिक्कत हो रहे हम लोग को के बत्य गिल जा रहा हैं यहां और बुढ़ दिर गिल जा रहा हैं कि चाहिए डाय हुए रोड के बरोबर आपको इकलने नहीं देंगी दर्स इसमें मेरे दौरा अपने इंजिनियां साहिक बंता और वुटा से जांच करा ली जाई है और इसमें अंगरत सेंको सुवा को नोटे से बेजा जा रहा है यह के दौरा यह सब्सक्राइब फाड़ी गई है उत्तर परदिश के जंदश शामली के जिंजानाफरा शेतर के गाउं खौशपुर में हत्या के संसनी के बारदात सामने आई है जहां पर बाइक सावार अग्यात बंदमाशों ने यूवक को गर से बुला कर गोलियों से बून दिया बंदमाशों दोरा की गई अंदर दून फाइरिंग में दो गोलियों वक्त तैयाब के सीने में जा लगी और तैयाब गम्य रूप से घायल हो गया बारदात की सूचना परिजलों ने पुलिस को दी लेकिन परिजलों का आरोब है कि 30 मिनट बाद भी पुलिस मौके पर नहीं पहुची सूचना देने के काफी देर बाद पुलिस मौके पर पहुची और घायली वक को अस्पताल ले जाने लगी इसी भी स्तेयव ने पुलिस जीप में इदम तोड़ दिया पुलिस के सिलाप परवाई भरे रवीये से गरामेणों में रोश व्याप्त है वहीं गोलियों की तर तरार से गाउं में देशत का महल बना हुआ है गटना को अंजान देगा रग्यात पाइक सवार बदमाश मौके से फरार हो गए यह गंट पर लो पला गोली मेर दी अल गोली मारे पिच्छा है अब जानकर इसकी की गई है कि उसका खुद का भी कुछ अपरादी के थ्यासता तो गाउं में ही किसी विक्ति के दोरह नहीं किसी जानकर विक्ति के दोरह फोन पर बलाया गया है और उसके मुला करके गोली मार की हत्या की गए बाकि इसकी जान्च भी की जारी है सब्सक्राइब का नाम ज्यान गिया है, उनका नाम ज़ेश्त questi, पूजा अर्चना का Vikram पूजा अरचना काड़ेकरम स्रीष्रीय है परवीन देम महत जी के सानेद्दे में हुआ आयोजन क्राइम स्टोरी के लिए सम्वादातांकुर सैनी की रिपोर्ट उत्तर परदेश के मोदिलेगर इस्तित शिरीबालजी धाम में आयोजीद विशेश पूजा अर्चना कारेकरम का आयोजन किया गया जिसमें काफी संक्या में वक्तों ने बाग लेकर धर्मलाब उठाया इंद्रा पुरुष्तित शिरीबालजी धाम में गत वर्षों की बातिश वर्ष भी आयोजीद विशेश पूजा अर्चना कारेकरम में शिरीश्री एकजार आठ परविन बहंत जी ने कहा कि इमानाव को अपने व्यस्त समय में से갈ूर निक्षार भगवान का समरन करना चाहिए और हमेशा दार्मिक कारेकरों में विजागर संत महात्माओं के आद्यात्मिक विचारों को सुनना चाहिए जिससे मनुनिश्यों को शही वा गलत की परफ हो सके इसलिए धार्मिक कारेकरों को जीवन में महत देना जरूरी है श्रीबालाजी धाम से जुड़े बक्त अनुज ने बताया कि 11 फरवरी को श्रीबालाजी धाम में ही विशाल जागरण और बंडारे का आयजन किया जाएगा श्रीबालाजी धाम में वसंत पंजीबे के तीन आयजित कारेकरों में काफी संक्या में दूर दरासे आई शरदालू ने श्रीबालाजी धाम में बगवान बालाजी के दर्शन कर धरमलाब उठाया कारक्रे में रोहित, कास, मस्ताना, सोमपाल सैनी, सुबास सैनी, सोनिक, विशिपाल समेथ कई लोगों का विशेश सहयोग रहा आप देखें लिए प्राइम स्टोरी देरदून में रायपुर थाना शेत्रे में बढ़ रही वाहन चोरी पर संग्यान लेते हुए एससपी के दोवारा एसोजी और थाना रायपुर टीम का गठन करते हुए वाहन चोरी की गठनाओ पर अंकुष लगाने के निर्देश दिये गए थे जिसके चलते पुलिस और एसेशो को मुख्बिर की सूचना पर वाहन चोर थाने के रास्ते देरदून से भागने की फिराक में थे तबी पुलिस ने चैकेंग अब्यान चला अगर रायपुर थाना शेत्रे में वाहन चोर गिरों के तीन सदस्चों को गिरफतार किया है पुलिस अभी आरवपियों से पूस्ताश कर रही है पकड़े गए तीनों आरूपी यूपी के बिजनोर के रहने वाले हैं क्राइम स्टोरी के लिए एक बिरो रिपोर्ट देरदून इस संदर्ब में इनका अपरादिक इतिहास खंगाला जा रहा है और उसको भी देखा जाएगा अगर और मुकदमें सामने आते हैं तो इनके पिरुद गैंस्टर के काज़ाई की जाएगी मेरी जनता से यही अपील है कि टू वीलर्स और पोर वीलर्स जब भी पार्क करें आप जो है फोर वीलर्स में स्टेरिंग लॉक और गेर लॉक जो है जरूर लगाएं साथ ही साथ टू वीलर्स में भीलक्रांप से उसको सेक्राएं टाके आपकी गाडियां जो है छोरी ना हो और साथ ही साथ उनके पेपर्स जो हैं रात में जब घर जाएं तो पेपर्स गाड़ी के गाड़ी में न छोड़ कर उसको अपने साथ ही रखें उत्तरखण के देरदुशेर की 60 बसों में मैला सुरक्षा के दरश्टेकत हर सीट पर सीटी लगाई जा रही है किसी भी गटना होने पर सीट के पास लगी विसल को बजा कर मैला एक किसी भी अनुनी गटना की सूचना दे सकती है जिसके बस्ते ये बस को रोक कर तुरंट बस पर लगे आठ अलग-अलग हैल प्राइन नंबर द्वारा पुलिस को सूचना दी जाएगी सीटी बसों में महिलाओं के साथ छेड़ चार की गटना पर पुलिस ने अनकुष लगाने और तुरंट कारवाई करने के लिए शेयर की सभी बसों में तुरक्षक्षे दिवस्ती से हर सीट पर विसल लगाने की कवायश शुरू कर दी है अगर किसी महिला के साथ कोई भी वक्ती छेड़ चार करता है तो महिला विसल बजा कर सूचना देगी उत्राखंट ट्रैफिक निदशालिय की तरफ से महिलाओं की बसों में शुरक्षा के परती जाग रुखता अभियान पिछले काफी समय से शेर की सीटी बसों में छेड़काने की घटनाओं को देखते हुए की है उत्राखंट परेवान निगम की माली हालत यात्रियों पर पड़ रही भारी नई टायरों के अबाव में निगम की परदेश बर के विबिन डिपू में करीब सो बसे खड़ी हैं हाल यह है कि रूटों पर बसों की कमी पूरी करने के लिए निगम यात्रों की जान से खेल रहा है कई रूटों पर पिट्रीट टायर लगाए जा रहे हैं जिनका मार्गों पर चलना अपने आप में एक बड़ा खत्रा है और इनके कारण भविष्य में कब कोई बड़ी दुरगटना हो जाए कहा नहीं जा सकता आपको बता दे की रोडवेज के परदेश बर में 22 दिवपों हैं जहां से वीबिन रूटों पर 14 सब वसो का संचालन होता है निगम लंबे सब ऐसे टायरों की कमी से जूज रहा है निगम को टायर जे के कमपनी उपलब कहाया करती थी लेकिन निगम की माली हालत खराब होने के कारण कमपनी को भुकता नहीं हो पा रहा है ऐसे में कमपनी टायर देने में आनाकानी कर रही है वहीं करमचारियों का कहना है कि वर्तमान में वित्य संकट बना हुआ है लेकिन शासन से अभी तक भुक्तान नहीं हो पाया है जिसके चलते टायरों का संकट बना हुआ है यहीं का कारण यह है कि क्योंकि जो मोटर पार्ट की जो कंपनिया है वो हमें समान वहाल नहीं दे रही है जिसके कारण से टायर हमारे समय पर नहीं आया है और टायर समय पर ना आने के कारण से लगभग लगभग पुड़े उत्राखंड के अंदर सो गाड़ियां खड़ी हो प्रिष के जिलन श्रामली के जिलना अठाना शेत्र के चौसाना मारक इस्तित हरसाना गाउं के जंगल में पुलीस और बदमाशों के बीच हुई मुड्वेड पुलीस को मुख्विर से इंपुट मिला था कि कुछ बदमाश रागिरों से लूट कर भागने का प्रयास कर रहे हैं मुक्बिर की सूचना पर पुलिस ने गेरावल्दिक करते हुए बदमाशों को पकड़ना का प्रयास किया लेकिन बदमाशों ने विरोध में पुलिस पर अंदा दून फाइटिक शूरू कर दी जहांपर दोनों और से कई राउंड गोलिया चली मुटवेड के दोरान दो गोली बदमाश रागिरों इसके पैर में जा लगी बताया जा रहा है कि बदमाश आये दिन रागिरों से लूट की वारदात को अंजाम देते थे पकड़े के बदमाश का नाम अनीश है जो एक लाग रुपे के इनामी बदमाश मुस्त्रफा उफकगा का बाई है बदमाश आनीश पर लूट के आदा दरजन से अधिक मुगद में बिन बिन थानों में दर जाए फिलहाल पुलिस ने घायल बदमाश को जिला अस्पतान में बर्टी करा दिया है जहां पर बदमाश आनीश को उप्चार दिया जा रहा है और पुलिस बदमाश के फरार साथी जबार के तलास में जुट गई है क्राइम इस्टोरी के लिए उत्तर पर्देश के सामली से फुरकार जंग के रिपोर्ट यह थाना शेतर जिंजाना में एक पाइक सवार के साथ में कुछ कैश की और कुछ अन्ने सामान की लूट करके भाग रहे थे इन्हीं जब सूचना पर घेराबंदी की कि पुलिस के द्वारा तो उसी में एक बदमाश अनीस नाम का जो के अभी पूश्टाच में जो तद्द से ग्यात हुए हैं वो यह है कि पहले एक लाग काई नामी दमाश मुस्तफा कगगा रहा जो कि मोल रूप से बाड़ी माज करके बदमाश मुस्तफार किया गया है जो मुट्पेड में जिसके दो गुलिन लगें फिल्हाल उप्चाराद में इनाम की अभी जानकारी की जा रही है जो अभी तक ग्यात हुआ है कि करीवन छे से चे की मुकदमें इस पर दर्च है जिसमें के हत्या इरादन हत्या और ल लाग उठाया जंदन नगर में आज जी श्राम कता अमरत सस्तं कारेकरम में वरिष्ट समाज से भी सत्पाल जी महाराज के अनुबवी संत महात्मा पारयति बाई जी आरादना बाई जी महात्मा करूना बाई जी महात्मा भुवनेश्वरी बाई जी महात्मा अरादिका बा आक्स में डालकर मिशन एजुकेशन की ओर से गरीब बच्चों की पढ़ाई के लिए चलाए जा रहा है मिशन में अपना सयोग दिया क्राइमी स्टोरी के लिए अक्तर पर्देश के सारंपुर से ललित कुमार की रिपोर्ट हमारे महरास्री का यही लक्ष है कि मानव अपने आप को जाने यह शरीर हम नहीं है सरीर कुछ दिनों के लिए हमें मिला एकुछ बर्शों के लिए पड़ाइश साल, साथ साल, पकी साल लेकिन वास्तों में कौन सी सक्थी सरीर में है जिसे सरीर चलाई माने, ये प्रियाशील है उस सक्थी को जानने का यान पुदेश गुरु महराजी का है कि हम सब को सत्वतों जनाए और उनका यही कहना है कि हम हिंदू मुसल्मान सी किसाई आदी होने से पहले मानव मात्र का एक ही धर्म है कि मनुष्य अपनी आत्मा को जाने, सत्वतों को जाने आज हमारा विश्यस करके पांच दिवस्य एक रामा ने आधार पर सब्संग प्रवचन का कारेकम रखा गया था और हमारी ये संस्ता है मानुथ्थान से वास्तमी की है जिनके संस्ता अपक है सद्कुर्देश सद्पाल जी महाराज है और उनी की पैणा से हमने पंच दिवस् और सास आत्मिक सद्वावना यात्रा निकाली कि जिससे करकी हम नगर में सहरों में कलियों में लोगों को सद्संग में आने के एक एलान किया गया कि सद्संग में आईए और संतमा आत्माव का विचारों को सुने और साथ में आज वुर्कशा रोपन भी किया और पांच दि प्रियान लोगों की सुर्क्या बटोर रहा है। में मापदमावत की फिल्म चलेगी उसी थेटर में आग लगा दी जाएगी और किसी कीमत पर भी 25 तारिकों थेटर में नहीं चलने दी जाएगी। क्राइम इस्टोरी के लिए उत्ता परदेश के मुझफवनगर से समवदा था दीपक वत्स की रिबोर्ट। में हमारे युवा वर्ग ने भंसाली का पुतलफ हुका और पादुकौन का हम ये मैसिज देना चाते हैं भंसाली को पदमावत को जिस थेटर में मापदमावत की फिल्म चलेगी उस थेटर में आग लगा दी जाएगी। पच्छिस तारीक को हम अपने उत्तर परदेश के अंदर जिला मुझे फनगर के अंदर किसी भी होल में वो फिल्म नहीं चलने देंगे। तो इसके लिए बहुत बुरे परिनाम भुगतने होंगे बंसाली को हर ठेटर में आग लगा दी जाएगी और मेरा करना लाईवे बंद कर दिया जाएगा।